हेलो एवरीवन, NIOS में अप्रैल 2024 में जिन भी बच्चों ने अपने टेंथ क्लास के एग्जाम दिए थे उनका भी रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। अभी आपने देखा होगा दो तीन दिन पहले आपका जो रिजल्ट आया था ट्वेल्थ क्लास का आया था और ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट बहुत अच्छा गया इस बार। टेंथ क्लास का रिजल्ट कैसा है आप अपना रिजल्ट चेक करने के बाद में एक बार कमेंट सेक्शन में बताइएगा कितने आपकी परसेंटेज आई है और कितने बच्चे जो है वो पास हुए हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एंड साथ ही साथ इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में रिजल्ट देख लो आप पहले अपना रिजल्ट कैसे चेक करना वो भी मैं अभी बताऊंगी। उसके बाद में आपका जो टेंथ पास हो गए, जो बच्चे टेंथ पास हो गए हैं उनके लिए भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। जो बच्चे किसी कारण से उनके रिजल्ट में S Y C, S Y C T, S Y C P आया है उसका क्या सोल्यूशन है, कौन सा बेस्ट सोल्यूशन है, ऑन डिमांड एग्जाम या पब्लिक एग्जाम, ठीक है। एंड ऑन डिमांड एग्जाम आपके कब स्टार्ट हो जाएंगे उसके बारे में भी हम बात करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें कि आपको अपना रिजल्ट कैसे चेक करना, तो मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना रिजल्ट चेक करना बता देती हूँ। वेबसाइट है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, NIOS के रिजल्ट चेक करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से पोर्टल ओपन हो जाएगा। आपको क्या करना है, अपना रिजल्ट चेक कर लेना, ठीक है। यहाँ अपना एनरोलमेंट नंबर फिल करिएगा, उसके बाद में जो आप ये कैप्चा देख रहे हैं उस कैप्चा को इसमें फिल करना है आपको। एंड then उसके बाद में आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। अब रिजल्ट सामने आने के बाद में कुछ बच्चे तो क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे, कुछ बच्चे पास हो जाएंगे, कुछ बच्चे बहुत अच्छे मार्क्स से पास हो जाएंगे। तो जो बच्चे टेंथ पास हो चुके हैं उनको कॉन्ग्रेचुलेशन। एंड साथ ही साथ अगर आप टेंथ पास हो चुके हैं और NIOS से ही ट्वेल्थ करना चाह रहे हैं, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में अपना एग्जाम देना चाह रहे हैं, तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा। आप हमारे थ्रू एडमिशन करा सकते हैं। स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं। टाइमिंग है सुबह दस बजे से शाम छः बजे के बीच में आप हमें कॉल कर सकते हैं, ठीक है, कॉल या मैसेज कर सकते हैं। अभी इस टाइम पे बहुत सारे बच्चों के मैसेज एंड कॉल हैं क्योंकि अभी रिजल्ट के टाइम है, आपको भी पता है, और ऑन डिमांड के एडमिशन स्टार्ट नहीं हो रहे, जिसकी वजह से बहुत सारे कॉलर मैसेज हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कि थोड़ा सा आपको रिप्लाई मिलने में लेट हो जाए या कॉल पिक ना हो पाए, तो आप क्या करना है, मैसेज कर देना, ठीक है। वहाँ पर आपको क्या बताना कि आपने टेंथ दो हज़ार चौबीस में पास की है, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में आपने टेंथ पास की है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। अभी आपकी टेंथ के बाद में ट्वेल्थ कितने साल में कंप्लीट होगी उस पर भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए अभी ये ऐसे बच्चों के लिए जो बच्चे पास हो गए हैं, लेकिन किसी कारण से ऐसे बच्चे जिनके रिजल्ट में एस वाई सी आ गया है एक सब्जेक्ट में, दो सब्जेक्ट में एस वाई सी पी आ गया है या फिर एस वाई सी टी आ गया है, तो पता उनको मैं बता दूं एस वाई सी का मतलब होता है कि आप थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों में ही फेल हैं, ठीक है। अगर आपके सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल नहीं था तो भी आपके सब्जेक्ट में ये लिखा हुआ आएगा, ठीक है, एस वाई सी। तो यहाँ पर क्या है कि subject yet to be clear, आपको सब्जेक्ट को पास करना अभी। लेकिन अगर टेंथ क्लास स्पेशल ध्यान रखिएगा, ट्वेल्थ क्लास की वीडियो देखे कंफ्यूज मत हो जाना, टेंथ क्लास के लिए अलग रूल है, ठीक है, टेंथ क्लास के लिए अलग रूल है। टेंथ क्लास में अगर आपके रिजल्ट में आया एस वाई सी टी, मतलब आपके रिजल्ट में क्या है, आप थ्योरी में क्या हो, फेल हो, लेकिन आप प्रैक्टिकल में क्या हो, पास हो। अगर आपके रिजल्ट में आया एस वाई सी पी, मतलब आप प्रैक्टिकल में तो पास हो लेकिन आप थ्योरी में क्या हो, फेल हो, ठीक है, थ्योरी में फेल हो। लेकिन ट्वेल्थ क्लास में ऐसा होता था कि आप जिस सब जिस भी चीज़ में फेल हो उसका एग्ज़ाम आपको देना पड़ता था, बट टेंथ क्लास में ऐसा रूल नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपके रिजल्ट में एस वाई सी पी लिखा हो, एस वाई सी टी लिखा हो या फिर एस वाई सी लिखा हो, अगर आपके सब्जेक्ट में थ्योरी और प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट है, लाइक आपका साइंस हो गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया, या फिर आपका हो जाएगा मैथमेटिक्स हो गया, ठीक है, पेंटिंग हो गया, ये आपके अगर सब्जेक्ट है, होम साइंस हो गया, ये आपके अगर सब्जेक्ट है प्रैक्टिकल वाले, तो आपको इसका क्या करना होगा, थ्योरी एग्ज़ाम भी देना होगा और साथ ही साथ आपको इसका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम भी देना होगा। याद रखिएगा दोनों एग्ज़ाम देने हैं, ठीक है। इनमें आपको क्या करना होता है, थ्योरी एंड प्रैक्टिकल को मिला के, आपके थ्योरी एंड प्रैक्टिकल के मार्क्स मिला के, थ्योरी और प्लस प्रैक्टिकल के मार्क्स मिला के आपके कितने मार्क्स लाने होते हैं, आपको थर्टी थ्री मार्क्स लाने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप एक चीज़ में फ़ेल हो तो आप दोनों में ही फेल माने जाओगे, इसलिए आपको एग्ज़ाम भी दोनों का ही देना पड़ेगा, ठीक है। I hope यहाँ तक क्लियर है डाउट आपका। अभी हम बात करेंगे आपको एग्ज़ाम कब देना है। पास हो चुके हैं जो बच्चे टेंथ पास हो चुके हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में आपने टेंथ पास कर ली, ठीक है, कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने टेंथ पास कर ली। अब आपका दूसरा सवाल रहता है कि कुछ बच्चे तो चाहेंगे कि हमें रेगुलर से इलेवेंथ करनी है, ठीक है, आप कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। लेकिन अगर बच्चे चाहते हैं कि मुझे ट्वेल्थ भी एन आई ओ से ही करनी है, ठीक है, ट्वेल्थ भी एन आई ओ से करना चाह रहा है बच्चा, तो यहाँ से आप हमारे थ्रू एडमिशन करा सकते हैं, स्क्रीन पर नंबर है। लेकिन एडमिशन कराने से पहले आपके मन में सवाल होता है कि एक साल में ट्वेल्थ कंप्लीट हो जाएगी, पास हो जाएगी? देखो इसका आंसर ये है कि नहीं, कोई भी ऐसा बोर्ड है ही नहीं जो आपको टेंथ के बाद डायरेक्टली ट्वेल्थ क्लास एक साल में करा दे। जस्ट एग्जांपल, आपने टेंथ पास किए ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, ठीक है, और अभी आप चाह रहे हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में आप क्या कर लें, अपनी ट्वेल्थ कंप्लीट कर लें, जो पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। एन आई ओ एस में क्या होता है, इलेवेंथ क्लास नहीं होती, लेकिन आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का ही सिलेबस पढ़ना होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, एन आई ओ एस में इलेवेंथ क्लास बेसिक नहीं होती, इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों का मिक्स सिलेबस आता है आपका, ठीक है। तो करनी हो या ट्वेल्थ पास करनी हो, आपको पांच सब्जेक्ट में पास होना ज़रूरी होता है। आपने टेंथ पास कर ली टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में, तो आप क्या करोगे, ट्वेल्थ क्लास में एडमिशन तो हो जाएगा आपका ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के लिए, लेकिन आप मैक्सिमम फोर सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दे पाओगे और बाकी का जो एक सब्जेक्ट बचा रहेगा उसका एग्ज़ाम आपका ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में होगा, एक सब्जेक्ट का एग्ज़ाम। फाइनली आप ये मान के चलो आपकी जो ट्वेल्थ कंप्लीट होगी ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में होगी, उससे पहले कोई बोर्ड करा ही नहीं सकता, ठीक है। एन आई ओ एस से करने का भी यही प्रोसेस है। तो अगर आप एन आई ओ एस से करना चाह रहे हैं, स्क्रीन पर नंबर, और उसमें बेनिफिट ये भी काफ़ी बच्चे क्या करेंगे, एक साल का क्या करेंगे, वो गैप लेंगे, वो कुछ को लगेगा कि हाँ ठीक है कोई बात नहीं, हम टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव में एग्ज़ाम ही नहीं कर रहे, एडमिशन ही नहीं करा रहे। करा लो एडमिशन, फ़ायदा है आपका क्या कि एक, एक तो आप क्या करोगे, रिजल्ट तो आपका एक ही साथ बनकर आएगा, ठीक है। इसमें ऐसा नहीं आता कि रिजल्ट में अलग अलग शो करे कि भाई आपने दो सब्जेक्ट के इस, इस साल में एग्जाम दिए थे, दो के इस साल में एग्जाम दिए थे, ऐसा नहीं आएगा, एक ही फाइनल रिजल्ट बनकर आता है, ठीक है। तो आपका बेनिफिट ये होता है कि पहले आपने एग्जाम एडमिशन करा लिया तो आपके पास बुक्स जल्दी आ जाएंगी, फिर उसके बाद में आप क्या करेंगे, टी एम ए वगैरह आपने सबमिट कर देंगे एंड आपको टाइम मिल जाएगा बहुत सारा पढ़ने के लिए। बुक्स आपके पास पहले आ जाएंगी, आप पढ़, आप पढ़ते रहना और उसके बाद में आप इन चार सब्जेक्ट का एग्जाम देते हो, ठीक है, चार सब्जेक्ट में से किसी में अगर बैक आ जाती है किसी कारण से तो आप उसका सब एग्जाम अपने ट्वेंटी सिक्स में दे देना, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप क्या कर सकते हैं, अपनी ट्वेल्थ क्लास NIOS से कर सकते हैं अप्रैल twenty twenty five twenty twenty six में, ठीक है। I hope ये वाला डाउट बच्चों का क्लियर हो गया होगा, क्योंकि इसमें बच्चे थोड़ा सा परेशान होते हैं, बोलते हैं बच्चे कि मैम ये कैसे होगी, एक साल में हो जाएगी नहीं हो जाएगी, तो एक साल में पॉसिबल नहीं है, कोई भी बोर्ड नहीं करा सकता। बच्चे जिन बच्चों के रिजल्ट में S Y C, S Y C T, S Y C P आ गया तो आपको थ्योरी प्रैक्टिकल एग्जाम तो दोनों ही देना है। अगर आपके किसी, मान लीजिए ये आपका रिजल्ट है, ठीक है, आपके रिजल्ट में कितने सब्जेक्ट हैं, एक दो तीन चार और पाँच, ठीक है, पाँच सब्जेक्ट हैं। अगर किसी स्टूडेंट के रिजल्ट में एक सब्जेक्ट में ऐसा S Y C, S Y C T, S Y C P लिखा हुआ है, दो सब्जेक्ट में आ गया, ठीक है, तो आप क्या करो, ऑन डिमांड के एग्जाम दे दो, ठीक है। और अगर आपकी एग्जाम की बहुत अच्छी तैयारी तो भी आप ऑन डिमांड एग्जाम दे देना, अभी ऑन डिमांड के एग्जाम स्टार्ट होने ही वाले हैं, ठीक है, तो आप दे दो। लेकिन तो आप क्या करो, एक या दो सब्जेक्ट का एग्जाम है तो दे दो। लेकिन अगर ऐसा हो गया कि आप पांचों के पांचों सब्जेक्ट में फेल हो गए हो, ठीक है, तब तो आपके लिए पब्लिक एग्जाम बेस्ट है। इसके आपको क्या करनी है, आपको इसकी एग्जाम फीस पे करनी है और अपने एग्जाम अक्टूबर में दे देना है, ठीक है। ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा, क्योंकि पाँच सब्जेक्ट हैं और इतना शॉर्ट टाइम में आपके लिए ऑन डिमांड में एग्जाम क्लियर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो आपके लिए जो बेस्ट ऑप्शन रहेगा, अगर आपके चार सब्जेक्ट में फेल है, पाँच सब्जेक्ट में फेल है, तब तो आप पब्लिक एग्जाम दो, एक में, दो में, ज़्यादा से ज़्यादा तीन सब्जेक्ट में भी फेल हो तो भी आप ऑन डिमांड के लिए जा सकते हो, ऑन डिमांड के लिए सीट बुक करा सकते हो। अब जो बच्चे अप्रैल 2025 के लिए, जो बच्चे अभी टेंथ पास हो चुके हैं वो तो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के लिए एडमिशन कराएंगे, लेकिन जो बच्चे अभी टेंथ फेल हो चुके हैं वो बच्चे ऑन डिमांड के आपके जो एडमिशन है वो स्टार्ट होने ही वाले हैं। और जो भी बच्चों का रिजल्ट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.